So welcome again, welcome to abhimanu IAS। और हम कर रहे हैं आपके HCS Prelims की तैयारियां। देखिए, हाँ बताऊंगा बताऊंगा क्या पढ़ना आज, पहले सुनो। तो Abhayash 2.0 आपको पता ना क्या ये ये HCS आपके प्रीलिम्स के लिए हमारा यूट्यूब का जोरदार शुरुआत, जिसका नाम है अभ्यास। ठीक है, देखिए क्यों नंबर वन है, क्यों हम नंबर वन हैं HCS की प्रिपरेशन के, रीजन आपके सामने है स्क्रीन पे कि 41 सिलेक्शंस थी 2021 में और सत्ताईस सत्ताईस से ज़्यादा सिलेक्शंस थी हमारी 2022 में। ठीक है, तो ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आप सीख रहे हैं, जो आप कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है, देखो HCS Prelims टेस्ट सीरीज, क्योंकि अब समय आ चुका है कि आप एक अच्छी टेस्ट सीरीज की तरफ रुख करें, या मैं कहूँ एक एज abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज की तरफ रुख करें। ठीक है, इसमें क्या है, देखो टोटल नंबर ऑफ टेस्ट देखिए कितना लार्ज नंबर, 26 नंबर ऑफ टेस्ट है इसमें। टोटल कितने गए, 8500 नहीं, सिर्फ और सिर्फ 6500, ओनली 6500 रुपीज। इसमें कंप्लीट कंप्लीट general studies के 4 टेस्ट मिल रहे हैं और सी सेट के कितने मिल रहे हैं आपको, 4 टेस्ट मिल रहे हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जी हाँ <coughs> हाँ हाँ, जो बच्चे सोच रहे हैं हरियाणा के लिए क्या है, अलग से हरियाणा जीके के लिए क्या है, देखो आपको पता होना चाहिए कि हरियाणा जीके के 10 से 15 क्वेश्चन मिनिमम आते हैं ना, इस रेंज में रहते हैं 10 से 15 क्वेश्चन। तो इसी के लिए 500 MCQ क्वेश्चंस है, सिर्फ और सिर्फ कितने रुपए के, सिर्फ और सिर्फ 400 रुपीज के। जी इन दोनों टेस्ट सीरीज का, इसका क्वेश्चन बैंक का और आपके पास क्या है जो टेस्ट सीरीज है उसका लिंक आपको किसमें दिया हुआ है, एक तरह से हरियाणा जीके की टेस्ट सीरीज है, इन दोनों टेस्ट सीरीज का लिंक आपको किसमें दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। तो प्लीज आज ही अवेल कीजिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आज का चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है जी आज का। इसके मैं सोच रहा हूँ दो सेशन लेके आऊँ, अभी तक हम एक ही सेशन कर रहे हैं, बट LCM एंड HCF और मैं जैसे आपके आए हुए हैं क्वेश्चंस वैसे ही उसी तरह के क्वेश्चंस को लेके चल रहे हैं। <coughs> तो चलिए LCM and HCF CSAT 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि अलग से चलते हैं चैप्टर, ये चैप्टर अलग से चलता है कुछ अपने आप में। देखो सबसे पहली बात, LCM और HCF में फर्क क्या है। देखो LCM क्या होता है आपके पास, लीस्ट कॉमन मल्टीपल बोलते हो, HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इसकी बात तो मैं क्वेश्चन में करूंगा। देखो बेसिकली मेरे पास LCM क्या है, LCM फाइंड आउट करने के दो तरीके हैं। जैसे मैं लिखूं, आप लिखा लो LCM ऑफ 2 4 6 8 और 10, इसका LCM निकाल के दिखा दो मुझे आप। आप क्या करोगे, आप देखो पहले यही करोगे, मुझे पता है, 2 4 6 8 एंड 10, ठीक है, मतलब 2 1 2 3 4 5, उसके बाद क्या है, फिर 2 ले लो, 3, ओह 2 दूनी 4, है ना, ये चार था तो यहाँ गया दो, ठीक है, फिर दो ले लो, एक एक तीन एक पाँच, फिर आ गया तीन एक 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 और पाँच, फिर क्या आ गया पाँच एक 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 एक, ऐसा कुछ होगा, ये है ना। इसका मतलब एलसीएम कितना आ गया, दो दूनी चार दूनी आठ तेरह चौबीस, चौबीस पंजा एक सौ बीस, ये आ गया। ये तो आपका नॉर्मल डब्बे वाला मेथड है ना, ये आउटडेटेड मेथड है। देखो नया मेथड क्या है, मैं थोड़ा समझा दूँ। देखो पहले दो को लिखो, दो को लिखोगे आप two raise to power one, four को कैसे लिखोगे टू की पावर टू, सिक्स को कैसे लिखोगे टू की पावर वन इंटू थ्री की पावर वन, अच्छा एट को कैसे लिखोगे दो की पावर तीन, और टेन को कैसे लिखोगे टू की power one into of five की पावर वन, ऐसे लिखोगे। इसको तो छोड़ ही दो, गलत है सही है डजेंट मैटर, पता करना ही नहीं है, ठीक है। अब देखो जरा इसमें क्या करना है, इसको बोलते हैं फैक्टराइजेशन मेथड, जो मैं करवाने वाला हूँ। इसी से मैक्सिमम टाइप्स में हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है, बिकॉज जो रिमाइंडर थ्योरम के टाइप के क्वेश्चन आते हैं ना, इतना बच गया उतना बच गया, ठीक है, वो इसी तरीके से करने हैं। हाईएस्ट पावर कितने दो की, पहले लिखो कॉमन क्या क्या, दो है तीन है और पाँच है। दो की हाईएस्ट पावर कितनी है, तीन है, तीन की हाईएस्ट पावर कितनी है, एक है, और पाँच की भी कितनी है, एक है, तो कितना हुआ आठ गुणा तीन गुणा पाँच। देखो ये क्या था मेरे पास, आठ गुणा तीन गुणा पाँच, क्या यही आ गया, कितना आ गया, ये भी कितना आ गया वन ट्वेंटी आ गया। यस दैट इज एचसीएफ की बात में क्वेश्चन, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होता है, जो फैक्टर सबसे बड़ा इनमें कॉमन होता है। क्लियर करेंगे उसकी बात भी। चलो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जरा। चलो three numbers are in the ratio three four five, their LCM is twenty four hundred, their HCF is. अभी इसी क्वेश्चन में बता दूंगा आपको एचसीएफ क्या होता है। देखो मैंने माना कि मेरे पास तीन नंबर है एक्स वाई, तीन नंबर अपने पास एक्स वाई जेड, इनका एलसीएम कितना दिया है, और इसका मतलब इनका एलसीएम कितना दिया ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ये नंबर किस रेशो में, तीन चार और पाँच, ठीक है, तीन चार पाँच। मुझे एक बात आई है, देखो कोई दो तीन नंबर है, जैसे मैं लेता हूँ वन एंड टू, है ना, इसको लिखोगे वन इंटू वन, इसको कैसे लिखोगे वन इंटू टू, तो उनका एचसीएफ कितना आ गया वन आया, और एलसीएम कितना आ गया टू इंटू वन, यानी कितना टू। इसका मतलब एलसीएम मेरा क्या होता है, को प्राइम नंबर कौन सा होता है जिसमें वन को छोड़ के कुछ भी कॉमन नहीं होता, है ना, जिसमें वन को छोड़ के कुछ भी कॉमन आपका नहीं आता। तो यहाँ पे क्या आ गया आपका, ये को प्राइम हो गया। क्या ये तीनों भी को प्राइम है? Yes, these are coprime numbers, but ये रेशो में तो इसको लिखो थ्री पी, Four P and five P. तो इनका अगर एलसीएम निकालने गया मैं, यहाँ से कितना आया थ्री, यहाँ से कितना है फोर और यहाँ से कितना है फाइव, और ये क्या है, क्या पी सब में है? यस, <coughs> ये सही है। तो ये कितना हो गया, पाँचों के बीस या साठ, सिक्सटी पी क्या आ गया मेरा। याद रखना जब भी आप रेशो वाले क्वेश्चन करो ना तो उसके अंदर एक लेट मान के करो A B C D K P, जो आपने मानना मान लो। इसका मतलब सिक्सटी पी की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फोर हंड्रेड, तो पी कितना आ गया चालीस। अगर पी चालीस आ गया मेरा तो एक बात बताओ मुझे, ये कितना three P four P five P, कोई एक ऐसा नंबर बड़े से बड़ा जो इनमें कॉमन है वो क्या आ गया फोर्टी। ये क्या था पी और यही मेरा क्या है एच सी एफ। एक छोटा सा क्वेश्चन <coughs> मैंने कोशिश किया कि इस क्वेश्चन के थ्रू आपको एलसीएम और एचसीएफ का डिफरेंस बता सकूं। Clear? Please like share subscribe करना मत भूलिए। चलिए let us move down to the next question. If the sum of two number is 55 and HCF uh, and LCM of these number is 5 and 122, the sum of the reciprocal of the number is equal to। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। <coughs> लग रहा है इस क्वेश्चन में बहुत कुछ करना पड़ेगा मुझे, बट कुछ नहीं करना। देखो एक रिलेशनशिप होता है। सपोज करो मेरे पास कोई नंबर है, मेरे पास है एट है ना, और मैंने ट्वेल्व ले लिया। इसको कैसे लिखूंगा, चार तो ये बारह और चार गुना दो आठ। तो क्या इसका देखो एलसीएम सबसे पहले कितना आएगा, टू की पावर थ्री इंटू ये कितना होगा, दो दूनी चार, ये बारह यानी तीन, ट्वेंटी फोर इनका क्या होगा एलसीएम होगा। अच्छा देखो अगर यहाँ पे एलसीएम है तो एचसीएफ कितना होगा, एचसीएफ फोर होगा। <coughs> एक रिलेशनशिप बता रहा हूँ जो पेपर में बहुत जगह काम आएगा आपको, क्लियर। अच्छा इसके एलसीएम और एचसीएफ को गुना करो जरा, चौबीस गुना चार कितना हो नाइन्टी सिक्स। अच्छा इनको गुना करो, बारह अट्ठे कितना होगा छियानवे। इसका मतलब क्या मतलब हुआ इसका कि अगर मेरे पास दो नंबर दिए ए और बी, अगर मैंने इनको गुणा किया तो इनका गुणा किसके बराबर आएगा, इनके एलसीएम और इसके एचसीएफ के बराबर। कि अगर मैंने दो वैल्यूज को मल्टीप्लाई किया तो इनका मल्टीप्लाई किसके बराबर होगा, इनके एलसीएम और इनके एचसीएफ के गुणनखंड के बराबर, यानी इनके किसके मल्टीप्लाई के बराबर, एलसीएम और एचसीएफ के। क्लियर? उसी चीज को हम इस क्वेश्चन में लगाने वाले हैं, ठीक है। होपफुली क्लियर हो गया होगा। देखो if the sum of number is 55, यानी मुझे सम क्या दिया 55, मैंने माना दो नंबर एक्स प्लस वाई कितना दिया मुझे 55 दिया, and their HCF and LCM of these numbers are, देखो sum of their reciprocal, reciprocal का सम कैसे निकलेगा, ये निकलेगा वन अपॉन एक्स, क्या वन अपॉन वाई निकलेगा? यस। इसका मतलब अगर इसका मैं एलसीएम लेता हूं कितना आएगा, नीचे आएगा एक्स वाई, ऊपर कितना आएगा। इसका मतलब रेसिप्रोकल का मतलब क्या है कि मुझे x plus y upon x into y निकालना है। इफ सम, सम कितना है फिफ्टी फाइव, इसका मतलब मुझे अब क्या निकालना है, मुझे मल्टीप्लाई निकालना है। इसका मतलब अगर मेरे पास दो नंबर्स हैं एक्स गुणा वाई, तो ये कैसे निकलेंगे, इनका एलसीएम और इनका एचसीएफ का गुणा। क्लियर? एक्स इंटू वाई कितना, एलसीएम कितना दिया स्टूडेंट्स मेरे को 5, और ये कितना दिया है 120, तो ये कितना आ गया 5 इंटू ऑफ 120 कितना आ गया ग्यारह बटे एक सौ बीस। Option number C is the right one. Clear? तो इजी इजी क्वेश्चंस हैं बट अच्छे क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्लास में कोशिश करूंगा कि और अच्छे क्वेश्चंस के ऊपर हम चले एलसीएम एचसीएफ के, और नंबर सिस्टम मिक्स होता है कई बार इसमें, तो काइंडली इसको नोट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। चलिए भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो, रेक्टेंगुलर कोर्टयार्ड 3.78 मीटर, यानी अगर मैं लेंथ लूँ इसकी 378 सेंटीमीटर और लॉन्ग एंड 525 मीटर वाइड, और ब्रेड्थ कितनी है 525 सेंटीमीटर, बिकॉज मुझे जो आंसर है ना सेंटीमीटर में दिए हैं। Clear? To be paved exactly with square tiles all of the same size, what is the largest size of the tile that could be used for person. देखो लार्जेस्ट साइज मतलब क्या निकालना है मुझे, सिंपल एचसीएफ। इसका सेकंड पार्ट मैं कराऊंगा नेक्स्ट क्लास में आपको, ठीक है, दो लेके आने बनते हैं इसके सेशन। इसका जो नेक्स्ट पार्ट है ना अगली क्लास में कराऊंगा आपको कि और कैसे कर सकते हैं नंबर ऑफ टाइल्स वाले केस को। क्लियर? पहला ये देखो 378, इसके फैक्टर बनाओ भाई। देखो 378 के फैक्टर बनाते हैं, कितना आएगा तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन छः अठारह, तीन चौके बारह, दो तीन फोर्टीन, दो सात सात। बेसिकली इसके फैक्टर कितने हैं three into three into three into two into seven. ये बेसिकली मेरे पास फैक्टर आ गए किसके, अपना 378। देखो 525 के तो बहुत आसान है भाई, फाइव इंटू कैसे लिखो एक सौ पाँच, five into twenty one into five, या five into twenty one into five में कुछ दिख रहा है आपको? देखो यहाँ पे क्या है, देखो मेरे पास अगर कुछ कॉमन दिख रहा है ना, देखो पांच यहाँ पे है नहीं है तो पांच तो मैं ले ही नहीं सकता, बट यहाँ पे सात गुना तीन इक्कीस है, यस सात भी इक्कीस है, तो उसको कैसे लिखोगे इक्कीस गुना तीन तीन नौ दूनी अट्ठारह, और ये कितना का इक्कीस गुना पच्चीस, तो क्या लार्जेस्ट नंबर इक्कीस दिख रहा है? यस, तो यही मेरा आंसर होगा। याद रखना टाइलों वाले केस में आपको मैक्सिमम टाइम एचसीएफ ही फाइंड आउट करना होगा, एलसीएम के बारे में सोचना भी मत। क्लियर? देखो सोच के देखो मैक्सिमम लेंथ क्या है 378, ब्रेड्थ कितने हैं 525। अगर आपने बाई चांस ये भी सोच लिया कि चलो भाई इसका मैं एलसीएम निकाल देता हूँ, तो एलसीएम कितना निकलेगा उसका, देखो यहाँ पे कितना आ गया तीन का क्यूब इंटू टू इंटू सेवन, और यहाँ कितना आ गया आ, ये होएगा मेरे फाइव का square into three into seven. इसका मतलब आपके पास जो एचसीएफ है ना बहुत एलसीएम बहुत लंबा चला जाएगा। मैक्सिमम लेंथ ही कितनी है मेरे पास फाइव टू फाइव, और एलसीएम इससे भी लंबा जाना वाला आपका दिख रहा है मुझे साफ साफ। क्लियर? तो आ ही नहीं सकता, तो क्या है इस केस में हमेशा एचसीएफ ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। बता भी दिया मैंने क्यों इस केस में हम एचसीएफ ही बेसिकली बच्चों फाइंड आउट करने वाले हैं। क्लियर?
चलो भाई, the LCM of two number is 495 and their HCF is 5. Uh, if the number, uh, if the sum is 100, the difference is very interesting question. करिए कैसे करेंगे, ये एक इंटरेस्टिंग टाइप का क्वेश्चन है, इसको कैसे आप करेंगे बताइए मुझे। <coughs> कि आपके पास एलसीएम कितना दिया, देखो LCM of two number is 495, 495, clear. अच्छा एचसीएफ कितना दिया है, 5। अच्छा मैं नंबर मान लूं 5 है एंड 5 भी, क्या नंबर में 5 है 5 भी मान लूं, चलेगा। सम इज 100, यानी आप क्या कहोगे, दो नंबर है यानी 5 है प्लस 5 भी कितना 100 आपके पास है ना। इसको ना भी, भी लेके चलो तो चलेगा आपके पास, इसको ना भी लोगे ना ए बी को भी चलेगा आपके पास। इसका मतलब 5 है कि जो नंबर का मल्टीपल है वो किसके बराबर होगा, इनके एचसीएफ और इनके एलसीएम के। तो 5 से कटा 5, ये कितना आ गया पाँच में पैंतालीस, पाँच में पैंतालीस, यानी ए बी कितना आ गया 99, ए बी कितना आ गया 99 आ गया। अब मेरी बात एक ध्यान से सुनना, हमेशा जब आपके पास ए गुणा B is equal to 99 है, इसके दो फैक्टर बन रहे हैं, एक तो एक 99 और दूसरा कितना बन रहा है नौ इंटू ग्यारह। हमेशा को प्राइम फैक्टर ही लेने मुझे, always we have to choose co prime factor जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो, एक को छोड़ के। जैसे 1 एंड 3 हो गया, 2 एंड 5 हो गया, 2 एंड 7 हो गया, 2 एंड 11 हो गया, ऐसे 3 एंड 5 हो गया, 3 एंड 7 हो गया, 3 एंड 11 हो गया, कि उनमें कुछ भी कॉमन नहीं होगा। इस तरह के फैक्टर मुझे हमेशा ही क्वेश्चन में लेने होते हैं। क्लियर। अब देखो अगर आपने 1 और 99 लिया, अगर आप यहां पे देखोगे इसे पुट करके देखो, ये ठीक है, 99 टू 5 क्या हो गया, बहुत बड़ा वैल्यू चला गया। क्लियर। तो ये तो मैं कर दूंगा रिजेक्ट। यहां करके देखो जरा, 5 गुणा 9 प्लस 5 गुणा 11 आ गया 100। तो बस मुझे क्या बोला, इनका डिफरेंस पूछा है 45 55, answer is option number A 10 is the right answer. Clear. तो काफी अच्छे क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है बल्कि, बट अगर आपको इन क्वेश्चंस का कॉन्सेप्ट पता है तो, कॉन्सेप्ट पता है और बेसिक्स पता तो these type of questions are very easy. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, नोट कीजिए इसको प्लीज। ठीक है, तो ध्यान रखिए क्यों मैंने रिजेक्ट किया इसको, ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। चलिए <coughs> यहाँ से शुरू होते हैं भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छे क्वेश्चन है। जो मैं रिमाइंडर वाले केसेस कह रहा था वो यही केसेस हैं जो हमें अच्छे से करने हैं एग्जाम के लिए। The least multiple of seven which leaves the remainder of four when divided by six, nine, fifteen and eighteen. इसका मतलब आपको सात का मुझे छोटे से छोटा ऐसा मल्टीपल बताना है जिसको मैं चाहे छह से डिवाइड करूं, चाहे मैं नौ से डिवाइड करूं, चाहे मैं पंद्रह से डिवाइड करूं, चाहे मैं अट्ठारह से डिवाइड करूं, हर बार उसके बाद डिवाइड करने के बाद चार मेरे पास बचना ही बचना, वो नंबर बता दो। <coughs> But this number has to be multiple of seven. वैसे आता आप, वैसे तो आपको दिख ही रहा होगा, ठीक है, बट अगर ऑप्शंस में नन ऑफ दीज या कुछ और दिया हो फिर अलग हो सकते हैं मे बी इसके उत्तर। क्लियर? चलो देखो जरा, सिक्स नाइन फिफ्टीन एटीन। <coughs> देखो एलसीएम क्या होता है। सपोज करो मेरे पास एक नंबर है दो, एक है चार, छः, आठ। दो के factor two raise to power one, four का टू की पावर टू, आठ का टू इंटू थ्री की पावर वन है ना, और ये आठ क्या हो गया टू की पावर थ्री। तो इनका बेसिकली एलसीएम कितना निकला, टू की पावर थ्री इंटू चौबीस आ गया। चौबीस कैसा नंबर है? <coughs> चौबीस नंबर कैसा है बताएं। चौबीस ऐसा नंबर है जो दो से भी कट रहा है, चार से भी कट रहा है, छह से भी कट रहा है और आठ से भी कट रहा है, और सबसे छोटा नंबर है। इसको मल्टीप्लाई करते जाओगे उतना ही बड़ा नंबर मिलता जाएगा। इसका मतलब एलसीएम एक ऐसा नंबर होता है, अगर चार पांच नंबर का आप एलसीएम निकाल रहे हो ना, बेसिकली स्टूडेंट्स एलसीएम आपका ऐसा नंबर होगा जो हर एक पर्टिकुलर नंबर से कटेगा ही कटेगा, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं इनका एलसीएम निकाल लूं, दो गुना तीन, फैक्टराइजेशन वे से थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव की पावर वन, तो मेरे पास एलसीएम कितना आ गया, टू की पावर वन, थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर वन, यानी नाइन्टी। मेरे पास ऐसा नंबर है जो इससे भी कट रहा है, इससे भी कट रहा है, इससे भी कट रहा है, इससे भी कट रहा है। बट उसने बोला ऐसा मल्टीपल ढूंढो डिवाइड करने में चार बचे, इसका मतलब डिवीजन से चार बड़ा नंबर होगा वो। यस और नो, इजंट इट? यस। कि जो नंबर मेरे पास आ रहा है जो कट रहा है नंबर, सपोज करो मैं बोलूं मेरे को एक ऐसा नंबर दो जिसको मैं दो से काटू रिमाइंडर एक बचे, आप क्या कहोगे सर? दो बचे, दो प्लस एक तीन हो गया। कि अगर आप तीन को दो से डिवाइड करने गए, दो एक हम दो और एक बच का रिमाइंडर, तो क्या जो नंबर की फॉर्मेट होगी आपके पास वो क्या फॉर्मेट में होगा? नंबर नंबर की फॉर्म होगी नाइन के नाइनटी के प्लस फोर। ये बात ध्यान रखो, दैट इज द पॉइंट. ये पॉइंट आपको रखना है दिमाग में कि यहां से मैं नंबर पे कैसे गया, नाइनटी के प्लस फोर कैसा है मेरे पास, इजंट इट क्लियर? चलो नोट करो जल्दी से, फिर मैं क्वेश्चन करवाता हूं। क्लियर? ये समझ आना चाहिए कि एलसीएम के केस में क्या चीज मेरे को अच्छे से लेनी होती है, ठीक है।
चलो देखो नाइन्टी के प्लस फोर, अब के की वैल्यू पुट करो, के की वैल्यू अपने वन पुट की कितना है 94। वो नंबर क्या होना चाहिए, the least multiple of seven, इसका मतलब वो सात से डिवीजन होना चाहिए। क्या 94 डिवाइड डिवाइड हो रहा है? करके देखिए तेरह पे जाता नहीं हो रहा। अगर मैंने के की वैल्यू टू पुट की कितना आ गया one eighty two, one eighty two divided by सात, सात दूनी चौदह, चार दो सात छः के बयालीस, सॉरी वन एटी फोर है, वन एटी फोर है, वन एटी टू नहीं वन एटी फोर है नंबर मेरा। वन एटी फोर डिवाइडेड बाई क्या है भाई, सात दूनी चौदह, कितना बचा चार चार सात छः के बयालीस, नहीं हो रहा, ये तो हो गया नहीं छोटा, तो लास्ट क्या बचा थ्री सिक्सटी फोर, सात से डिवाइड होगा, मुझे तो लग रहा है सात पंजे कितना हो गया पैंतीस, सात दो फिफ्टी टू टाइम्स गया, तो आंसर क्या है ऑप्शन नंबर डी। होपफुली आपको क्रिस्टल क्लियर होगा अब इस तरह के क्वेश्चंस को आपको कैसे डील करना है student. So please like share subscribe करना मत भूलिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये भी। चलिए अगला क्वेश्चन हमारी प्रतीक्षा कर रहा है। चलिए the sum of two number is 528 and their HCF is 33। ये इंपॉर्टेंट है, पेयर्स वाले ना, हाँ बिल्कुल ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, सुपर इंपॉर्टेंट है। और <coughs> चलिए the sum of two numbers is 528, यानी अगर मैं मान लूँ x प्लस वाई कितना है 528 and their HCF is 33। HCF कितना है मेरे पास 33। The number of pair of number satisfying the above, how will you do this question, कैसे इस क्वेश्चन का अप्रोच कैसे करेंगे, that is the point to be noted. How will you approach this question, बताइए जरा कैसे अप्रोच किया जाएगा इस तरह के प्रश्नों को। देखो the sum of two number is 33 HCF, इसका मतलब नंबर टाइप क्या होगा 33 है, मैंने ले लिया। एचसीएफ ऐसा नंबर होता है सबसे बड़ा जो कॉमन होगा, बिल्कुल इनको ऐड कर दो, कितना आ गया 528, 33 कॉमन लीजिए जरा, A plus B is equal to कितना 528। देखो 11 3 11 4 11 8, तो ये कितना हो गया 16। यानी मेरे पास जो सम है नंबर्स का ए प्लस बी कितना आ गया मेरे पास 16। अब यहां से गेम पलटेगी क्वेश्चन में। <coughs> अब क्या पलटेगी ध्यान से देखो जरा, देखो ए प्लस बी यानी दोनों का सम कितना है 16, को प्राइम नंबर ढूँढने हैं, है भाई, को प्राइम नंबर ढूँढने हैं। सबसे पहले एक प्लस पंद्रह हो सकते हैं, दो चौदह नहीं हो सकते, तीन तेरह हो सकते हैं, यस, तीन प्लस तेरह हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। चार प्लस बारह हो सकते हैं, नहीं हो सकते क्योंकि कुछ ना कुछ कट रहा है। अच्छा पाँच और अगर मैं पाँच प्लस ग्यारह देख लूँ आएगा, ग्यारह पाँच सोलह, बिल्कुल कुछ ही कॉमन नहीं है। छः छः सात और नौ, यस। ये मत कहते ना उल्टा कर दो इन्हें कहीं, पाँच एक ऐसा पंद्रह एक ऐसा नहीं करना है, तो इसके बाद तो आएँगे नहीं भाई, फिर तो वही आपके रिपीटेशन आ गई, क्लियर। तो answer is option number A four, clear. जल्दी से नोट कीजिए, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, ठीक है। इसको उल्टा करके मत बोल देना कि आठ आएँगे, ऐसा नहीं होगा। अगर एक पंद्रह है तो पंद्रह एक भी वही है, तीन तेरह तो तेरह तीन वही है, क्लियर। चलिए चलिए next question is the HCF and LCM of two numbers are 11 and 385. If one number if one number lies between 75 and 125 then that number is. बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई, देखो सारे के सारे नंबर ही वही दे रखे हैं, कोई एग्जामिनर कह रहा है अब तो आप निकाल लो ही, कोई शॉर्टकट नहीं बना सकते। काइंडली करिए इस क्वेश्चन को जरा, करिए करिए। देखो क्या दिया है, the LCM and HCF two number is, LCM कितना दिया है, एलसीएम दिया आपको इलेवन है ना। अच्छा एचसीएफ कितनी दी है, three eighty five. If one number lies between seventy five and one twenty five, तो देखो भाई पहले क्या करो, एक नंबर ए मान लो एक बी मान लो, है ना। अच्छा eleven into three eighty five is equal to A into B. मैं ए इंटू बी क्यों मानूं वैसे, आप एक चीज़ और कर सकते हो ना, देखो एच सी एफ कितना दिया है, एच सी एफ कितना दिया ग्यारह, तो मैंने मान लिया ग्यारह एक्स ग्यारह वाई, दो नंबर हैं भाई, तो क्या आ गया ग्यारह एक्स गुण ग्यारह वाई, तो ग्यारह से कटा ग्यारह, ग्यारह थर्टी फाइव, तो एक्स इंटू वाई कितना आ गया मेरे पास, एक्स गुणा वाई पैंतीस आ गया मेरे पास। तो क्या मेरे पास सात और पाँच पॉसिबिलिटी बैठती है एक्स और वाई की, सोच के देखिए, एक सात और पाँच बैठती है और दूसरी कौन सी बैठती है, एक और पैंतीस भी तो बैठती है, एक एंड थर्टी फाइव। तो मेरे पास नंबर्स फाइंड आउट करो। अगर मैं पहले ये वाला पेयर लेता हूँ, वन इंटू इलेवन इंटू वन, इलेवन आ गया, इलेवन इंटू थर्टी फाइव कितना आ गया, साढ़े तीन सौ प्लस पैंतीस, थ्री एटी फाइव, ये तो भाई बड़ा चला गया, क्लियर। दूसरा नंबर क्या है, ग्यारह गुना सात और ग्यारह गुना पाँच कितना हो गया, yes seventy seven and fifty five, तो ग्यारह सतहत्तर, सतहत्तर गुना पाँच कितना होता है, Three eighty five. H C F L C, sorry L C M H C F उल्टा बोल दिया मैंने यहाँ पे, ये एच सी एफ है और ये एल सी एम है। किया क्वेश्चन सही है, ये आएगा एच सी एफ, मैं वही देखा, ये आएगा, सॉरी ये आएगा आपका एच सी एफ और ये क्या आएगा आपका एल सी एम। क्लियर, देख भी सकते हो ग्यारह सतहत्तर सत्तर seventy seventy five is three eighty five. Clear, उसे ठीक कर लीजिएगा, एल सी एम एच सी एफ उल्टा कर दिया था मैंने। क्लियर, चलिए जल्दी से नोट कीजिए, let us move down to the next question. चलिए चलिए, the smallest number which when diminish by seven is divisible by twelve, sixteen, eighteen, twenty one and twenty eight. ये क्वेश्चन अभी करवाया है मैंने, अभी कीजिए फटाफट। The smallest number which when diminish by, मतलब छोटे छोटा नंबर जिसको सात कम करने में सबसे डिविजिबल होगा। देखो इसका मतलब क्या है, twelve, sixteen, eighteen, twenty one and twenty eight. Twelve क्या होता है, दो दूनी चार, तीन बारह, टू की पावर फोर, तीन तीन नौ, दूनी अठारह, तीन की पावर एक इंटू सात की पावर एक, और ये क्या हो गया, दो दूनी चार इंटू सात की पावर एक। क्लियर, तो सबसे पहले इनका एलसीएम निकालना है मुझे। दो है, तीन है और सात है। दो की हाईएस्ट पावर कितनी है स्टूडेंट्स मेरे पास, फोर। तीन की हाईएस्ट पावर कितनी है मेरे पास, टू। और सेवन की हाईएस्ट पावर कितनी है, वन। तो कितना होगा, सोलह गुना नौ गुना सात, तो ये कितना होगा, सोलह गुना नौ, one forty four into seven, nine eighty plus सात चौके अट्ठाईस, तो कितना होगा, वन डबल जीरो एट। इसका मतलब वन डबल जीरो एट ऐसा नंबर है जो बारह, सोलह, अठारह, इक्कीस और अट्ठाईस इन सबसे कट रहा है। कैसे होता है कि वन डबल जीरो एट ऐसा नंबर है जो बारह से भी कट रहा है, सोलह से भी कट रहा है, अठारह से भी कट रहा है, इक्कीस से भी कट रहा है और आपके अट्ठाईस से भी कट रहा है। इसका मतलब ये नंबर क्या है, ये नंबर उस नंबर से सात छोटा है जिसको कम करना पड़ेगा, यानी क्या कर दो, इसमें सात जोड़ दो, कितना आ गया, one zero one five. Option number B is the correct one. Clear, तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को। चलिए चलिए जी, last question, the difference of two numbers is fourteen, their LCM and HCF are four two hundred four forty one and seven, find the numbers. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो difference of two number is, या मैंने मान लिया एक्स माइनस वाई कितना दिया है, फोर्टीन। अच्छा एलसीएम एचसीएफ दे रखा, एलसीएम कितना है फोर फोर्टी वन, एचसीएफ कितना है सेवन। फिर तो क्यों मानेंगे भाई इसको, करिए फटाफट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन तो आप करके दिखाओगे मुझे, और इस अंश का आंसर ना आपने कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताना है। करिए फटाफट।
क्लियर? जब एचसीएफ दे रखा तो एक्स वाई मान लो छोड़ो, सात ए माइनस सात बी इज इक्वल टू कितना, fourteen. So A minus B कितना आ गया मेरे पास, टू आ गया बेसिकली। अच्छा जी, और क्या दे रखा है, LCM HCF LCM, find the two numbers. क्या यहाँ पे कुछ आप ट्रिक अपना सकते हो कि हिट एंड ट्रायल लगाना पड़े? या आप एक काम और करो, आपको एलसीएम दे रखा है ना, या आप ऐसे करो seven A multiply seven B is equal to seven into of four forty one, सात से कटा सात, सात छः के बयालीस, तो ए इंटू बी कितना आ गया आपके पास, सिक्सटी थ्री। दो, दो नंबर क्या है, नाइन एंड सेवन, खत्म बात। तो नाइन इंटू या सेवन, सेवन और सेकंड क्या आएगा, seven into seven, sixty three and forty nine are these two numbers. Easy था, इजी था। बस याद रखिए कि आपने एचसीएफ को किस तरीके से डील करना है, that is the matter. HCF दिया हो ना, फिर नंबर्स को आप डायरेक्टली ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए चैनल को। चलिए फिर आपको एक बता दूं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन तो शुरू में बताई थी स्टूडेंट्स मैंने आपको कि we are number one in HS prepration why 41 plus selection कितनी 2021 में, 27 से ज़्यादा सिलेक्शन थी 2022 में। और इसका सबसे मुख्य कारण पता क्या था, ये टेस्ट सीरीज जिसमें 26 नंबर ऑफ टेस्ट हैं, 6500 रुपीज़ की है, जीएस के 4 टेस्ट हैं और सी सेट के कंप्लीट 4 टेस्ट इसमें दिए गए हैं। तो आज ही अवेल कीजिए। और जो बच्चे हरियाणा जीके को अपनी वीक समझ रहे हैं, आज ही abhimanu IAS की टेस्ट सीरीज ले लो भाई, बता रहा हूँ मैं, 10 से 15 क्वेश्चन मिनिमम आते हैं, 500 एमसीक्यूज मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ 400 रुपीज़ में। तो प्लीज़ ज्वाइन कीजिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना वीडियोस को मत भूलिए। कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए और सारे के सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.